नमस्कार, मैं रंजीता मीना, एक बार फिर आपके लिए लेकर आई हूँ एक लाख टके की बाद दोस्तो एक बार एक चोर को अदालत में प्रस्तुत किया गया जब सजा सुनाने की बारी आई तो चोर ने कहा कि मेरी मा को बुलाया जाए जब मा को बुलाया गया तो चोर ने कहा जश सहाब आपको जो भी सजा सुनानी है मेरी मा को सुनाईए जश सहाब ने पूछा ऐसा क्यों तो चोर ने कहा कि जश सहाब बचपन में जब एक दोस्त के यहां से में खिलोना चुरा कर लाया और मा को दिखाया तब ही अगर मा मुझे रोग देती तो शायद आज मैं इस कटगरे में खड़ा नहीं होता दोस्तो, मेडिकल साइंस कहता है कि बच्चे के पैदा होने से ले करके अगले साथ साल की उम्र बड़ी ही महतोपोण होती है इस उम्र में वह एक रिकार्डिंग मशीन की तरह होता है वह माता पिता को जो भी करते देखता है वही सीखता है प्रत्य घटना को गौर से देखने पर अगर उसे माता पिता की मौन अनुमोधना मिलती है तो वह उस घटना को सही माल लेता है जैसे अगर माता पिता अपने नौकरों से जगड़ते हैं, बत्तमीजी करते हैं, दुर्वेवहार करते हैं या अपने बुजुर्गों का सम्मान नहीं करते हैं या फिर अगर उन्हें कोई बुरी आदत हो जैसे सिग्रेट पीना आदी आदी तो दोस्तो समझ लीजिए आपने बच्चे को भी वही सब कुछ सिखा दिया है इस समस्या का एक समाधान है, आप इस समस्या से उबर सकते हैं जैसे ही बच्चा पैदा हो, यह मान लीजिए कि एक बोड आपके सामने लिखा हुआ है जिस पर लिखा है कि आप कैमरे की निगाह में है दोस्तो कई बार हमने देखा है कि बहुत ही पढ़े लिखे एवं समझदार व्यक्ती भी कई बार अपने जीवन साथी से या अपने कर्मचारियों से बत्तमीजी से पेश आते हैं अगर आप उनके बच्चपन में जाग कर देखें तो आपको पता चलेगा कि उनके माता-पिता भी ऐसे ही थे पुराने लोग कहते थे कि माता-पिता ही बच्चे का सबसे पहला स्कूल होते हैं भागम-भाग के इस दौर में यह समझ लीजिए कि बच्चे को आपकी बेहत जरूरत है आप उसके भले बुरे व्यक्तित्व निर्मान के एक अनिवारे किरदार है पुर्षो को अपनी मना स्थिती बदल कर पत्नी के साथ बच्चों की परवरिश में सहभागिता करने की सख्त जरूरत है नौकरी, बिजनस में चाहे आप कम समय दे लेकिन बच्चे के एक साल से ले करके साथ साल की उम्र तक उन्हें क्वालिटी टाइम देना बहुत जरूरी है बाद में ऐसा ना हो कि आप शेर कहते नजर आएं कि मैं खिलोनों की दुकान ढूनता रह गया और मेरे फूल से बच्चे सयाने हो गए दोस्तों लाख टके की बाद हमारे बच्चों के लिए हम ही वह कुरान हैं जिसे वे अपने जीवन में पढ़ेंगे हम ही वह इकलोता धर्म हैं जिसे वे अनुसरन करेंगे हामी वह इकलोती बाइबल है जिसका वे अनुभाव करेंगे एवं हामी वह इकलोता वेध हैं जिसे वह देखेंगे अगर आपको मेरी ये बात अच्छी लगी हो तो हमारे पीज योगीश मीना को लाइक और फॉलो करना ना भूले साथ ही साथ आप सब्सक्राइब कर सकते हैं यूट्यूब चैनल योगीश मीना को भी और भी ऐसी खुबसुरत सी बाते लेकर आती रहोंगी आप लोगों के लिए मैं रंजीता मीना खंडवा मध्यप्रदेश से धन्यवाद